नमस्कार, आपका स्वागत Asia News India में, आपके साथ मैं पूनम। अक्षय कुमार का सेंसर बोर्ड पर तंज। अक्षय ने कहा कि ओ एम जी टू किशोरों के लिए पहली वयस्क फिल्म है। उन्होंने कहा कि यह फिल्म स्कूल में बच्चों को दिखाई जानी चाहिए। हालांकि अक्षय की प्रस्तुति संभव नहीं है क्योंकि फिल्म ए में है। अठारह वर्ष से कम आयु के व्यक्तियों को यह फिल्म देखने की अनुमति नहीं है। फैंस का रिएक्शन देखने के लिए अक्षय थिएटर पहुंचे। वहां उन्होंने दर्शकों से बातचीत की। ओ एम जी टू यौन शिक्षा पर आधारित फिल्म है। रचनाकारों के अनुसार तेरह से सत्रह वर्ष की आयु वर्ग को ध्यान में रखा गया। हालांकि सेंसरशिप ने उन्हें एक वयस्क आईडी दे दी थी। अब अक्षय ने कहा, मैं आपको एक अद्भुत बात बताता हूं। यह किशोरों के लिए बनी पहली वयस्क फिल्म है। दरअसल यह फिल्म स्कूल में दिखाई जानी चाहिए। वहां बैठे दर्शकों में से कुछ लोगों का यह भी कहना है कि उन्होंने पहले कभी बच्चों के साथ यौन मामलों पर चर्चा नहीं की है। अब वे अपने बच्चों के साथ पारदर्शी तरीके से फिल्म देखेंगे। सोशल मीडिया यूजर्स सेंसरशिप के फैसले पर संदेह जता रहे हैं। उनका कहना है कि जूरी ने इस फिल्म को एडल्ट सर्टिफिकेट दिया है। यूजर्स के मुताबिक बच्चों को इस फिल्म की कहानी के बारे में सबसे ज़्यादा जानने की ज़रूरत है। बोर्ड ने दो सप्ताह तक फिल्म की समीक्षा की। इसके बाद कुछ बदलावों के बाद फिल्म को ए सर्टिफिकेट मिल सका। फिल्म से तारीफें बटोरने वाले एक्टर पंकज त्रिपाठी भी सेंसर बोर्ड के फैसले से हैरान रह गए। फिल्म की रिलीज से पहले एक कार्यक्रम में उन्होंने कहा, जब हमने गैंग्स ऑफ वासेपुर फिल्माया तो हमने सोचा कि फिल्म के निश्चित रूप से वयस्क प्रमाणन मिलेगा। हमें उम्मीद नहीं थी कि फिल्म को ए सर्टिफिकेट मिलेगा। यह थोड़ी शर्म की बात है कि जिस आयु वर्ग को यह फिल्म देखनी चाहिए वह इसे नहीं देख पा रहा है। बता दें, ओ एम जी टू की कहानी सेक्स एजुकेशन पर आधारित है। यौन शिक्षा के बिना बच्चे खुद को नुकसान पहुंचाते हैं और कोई भी उन्हें यह नहीं समझा सकता कि वे गलत कदम क्यों उठा रहे हैं। यह फिल्म इसी विषय की बात करती है। फिल्म बताती है कि हमारे स्कूलों में यौन शिक्षा क्यों नहीं है। इसी के साथ बने रहे Asia News India के साथ। धन्यवाद।